हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं लीवर में आ रही खराबी, उसके लक्षण और इसके साथ ही लीवर को हम स्वस्थ फिर से कैसे बना सकते हैं। बहुत ही अच्छे टिप्स आपके साथ शेयर करूंगी, तो पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। और इसके साथ ही अगर आप भी चैनल में नए आए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि नए नए टिप्स आपके लिए मैं लाती रहती हूँ जो कि फुली आयुर्वेदिक और फुली फ्री होते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लीवर में खराबी आते ही दिख सकते हैं ये दस लक्षण। समय पर अगर आप इन दस लक्षणों की पहचान कर लेंगे तो आप अपने लीवर को ख़राब होने से और अपने जिगर को सड़ने से बचा सकते हैं, क्योंकि लीवर अगर ख़राब होता है तो सबसे पहले वो जिगर ही पकड़ता है, हमारा हार्ट ही पकड़ता है। अब हम जानते हैं कि हमने पहचान कैसे करनी है, लक्षण कौन-कौन से हैं लीवर की खराबी के। लीवर हमारी बॉडी का एक बहुत ही ज़रूरी अंग है जिसका आकार फुटबॉल की तरह होता है। लीवर भोजन को पचाने और बॉडी से टॉक्सिन को बाहर निकालने के लिए आवश्यक है। बॉडी के इस ज़रूरी अंग को हेल्दी रखना ज़रूरी है। लीवर का अगर ठीक से ध्यान नहीं रखा जाए तो इसकी सेहत बिगड़ सकती है। किसकी सेहत? लीवर की सेहत बिगड़ सकती है। कुछ लोगों को लीवर की बीमारी अनुवांशिक होती है तो कुछ लोगों को लीवर की बीमारी ख़राब खान पान की वजह से होती है, और आजकल तो ख़राब खान पान की वजह से ही है। लीवर की बीमारी के लिए वायरस, शराब का सेवन और मोटापा भी जिम्मेदार है। समय रहते अगर लीवर की समस्या का उपचार नहीं किया जाए तो liver cirrhosis हो सकता है, जिससे लीवर फेल हो सकता है। ये ज़िंदगी के लिए बहुत ही खतरनाक स्थिति है। अगर शुरुआती दौर में लीवर की खराबी के लक्षणों का पता लग जाए तो स्थिति को घातक होने से बचाया जा सकता है। लीवर में थोड़ी सी भी परेशानी होने पर बॉडी में उसके कुछ लक्षण दिखने शुरू हो जाते हैं। अगर लक्षणों को समय पर आप पहचान लेंगे तो लीवर को सड़ने से बचाया जा सकता है। आइए जानते हैं लीवर की खराबी के दस, दस लक्षणों की पहचान कैसे हम कर सकते हैं। तो पहला लक्षण तो है स्किन और आंखें पीली दिखाई देती हैं। जिस तरह से कि एक व्यक्ति को जॉन्डिस होता है उस तरह से स्किन भी और आंखें पीली पीली सी नज़र आती हैं। पेट में दर्द और सूजन, पेट फूला फूला सा रहता है, पेट में अक्सर दर्द रहता है। आप कुछ भी खाते हैं पीते हैं तो पेट में सबसे पहले तो आपको हल्की हल्की दर्द होगी, फिर वो धीरे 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 जैसे जैसे आप ख़राब खान पान ही रखेंगे अपना तो वो बढ़ती चली जाएगी। पैरों और टखनों में सूजन, जिस तरह से आप कभी देखते हैं बिस्तर से नीचे उतरते ही जब हम पैर ज़मीन में रखते हैं तो पैरों में, एंकल में खास करके दर्द सा होने लगता है। पैरों और टखनों में सूजन आ जाती है। स्किन में खुजली होनी शुरू हो जाती है। अब स्किन के किसी भी बॉडी पार्ट में कहीं पर भी खुजली हो सकती है।
और ये खुजली अगर लगातार रहती है आपको तो इसका ट्रीटमेंट आपको जल्दी से लेना चाहिए। यूरिन का रंग गहरा हो जाता है, गहरा पीला रंग अगर आपके यूरिन का हमेशा, देखो कभी कभी तो पेट में गर्मी के कारण भी होता है, है ना, लेकिन कई बार ये अक्सर होने लग जाता है जब आप पूरा खान पान अच्छा कर रहे हैं फिर भी आपका यूरिन का कलर गहरा है, डार्क है, तो फिर भी आपको सावधान हो जाना चाहिए। मल का रंग भी पीला होता है, बेहद थकावट, कुछ भी थोड़ा सा भी काम आप कर रहे हैं तो आप बहुत ज़्यादा टायर्ड महसूस करते हैं। मतली या उल्टी, हमेशा कुछ खाने के बाद या न भी खाए हुए सुबह उठते ही हमारा जी मचलाना शुरू हो जाना, उल्टी जैसे महसूस होने हो जाना, ये भी लीवर की खराबी होने के लक्षण है। भूख में कमी, जिस व्यक्ति को लीवर में खराबी होने के चांसेस रहते हैं उसकी भूख में कमी आ जाती है, उसे भूख लगनी कम हो जाती है, इधर तक कि उसकी फेवरेट चीज़ें भी उसे खाने का दिल नहीं करता है। स्किन को खरोचना जैसी आदतें होना शामिल है। अब देखिए कोई भी इरिटेट आदमी होगा, जैसे उसके पेन, पेन हो रहा होगा या खुजली हो रही होगी तो वो स्किन को खरोचना शुरू कर देता है, तो ये भी लीवर की खराबी के लक्षण हैं। ठीक है, तो अभी हमने डिस्कस किए दस लक्षण लीवर की खराबी के। अब अगर ऐसे लक्षण हैं बॉडी में आपको दिखाई दे रहे, दे रहे तो हम लीवर की हेल्थ को सुधार भी सकते हैं। जी हाँ, उसके लिए आपको कम से कम एक महीने तक ऐसा करना होगा जो अभी हम आपको बताने जा रहे हैं। पहला और सबसे महत्वपूर्ण कदम बहुत अधिक शराब का सेवन करने से बचना है। जी हाँ, ज़्यादातर लीवर की समस्या उन्हीं लोगों को होती है जो ज़्यादा शराब, सिगरेट इनका सेवन करते हैं, जो कि सेहत के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। ठीक है, तो पहला और सबसे महत्वपूर्ण कदम तो आपने शराब का सेवन करने से बचना है। अगर बहुत ज़्यादा लत है शराब पीने की तो धीरे धीरे करके आप शराब को कम कर सकते हैं। शराब का सीमित सेवन करके लीवर को होने वाले नुकसान से बचाया जा सकता है। लीवर की बीमारियों से बचाव करने के लिए वज़न को कंट्रोल करना ज़रूरी है। पेट में वसा का निर्माण, यानी जिसे हम चर्बी बोलते हैं, उसका निर्माण और अधिक वजन होने से लीवर रोग का खतरा बढ़ जाता है। लीवर को हेल्दी रखने के लिए कैलोरी, वसा और परिष्कृत कार्बोहाइड्रेट जैसे तेल, घी, पनीर और शक्कर युक्त पेय से परहेज़ करें आप। जितनी भी दूध से बनी चीज़ें हैं उन्हें एकदम इग्नोर कीजिए, जैसे कि घी भी बनता है दूध से, पनीर भी बनता है, इन सब चीज़ों को जो कि दूध से बनी हुई हैं इन्हें आपने नहीं लेना है अपनी डाइट में। ओके, उसके बाद डाइट में आप फलों, सब्जियों और हाई फाइबर वाले खाद्य पदार्थों से भरपूर संतुलन डाइट का सेवन करें। जी हाँ, डाइट में आप फलों और सब्जियों को ऐड कीजिए। वैसे तो आपको पता होना चाहिए कि खाने, खाना खाने जब हम बैठते हैं उससे पहले आप अपने सामने सैलेड रखिए, सलाद जिसे हम बोलते हैं, चाहे वो खीरा है, प्याज है, जो भी आपको पसंद है, टमाटर, उसे पेट भरकर पहले खा लीजिए, उसके बाद आप खाना खाइए। उससे खाना पचाने में, खाना डाइजेस्ट होने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। ये डायबिटिक पेशेंट्स के लिए भी, जिनको शुगर होती है, उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है। पहले वो सलाद खाएं, इससे पानी की कमी जो हमारे शरीर में होती है वो भी ख़त्म होती है, ठीक है। उसके बाद हेपेटाइटिस बी टीकाकरण लीवर में होने वाले संक्रमण को रोकने में काफ़ी सफल है। हेपेटाइटिस बी का इंजेक्शन आपको वैक्सीनेशन करवाना होगा। लीवर की हिफाजत के लिए आप हेपेटाइटिस ए का टीका भी लगवा सकते हैं। लीवर को ख़राब होने से बचाने के लिए साफ़ सफाई का ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है। जैसे टॉयलेट का उपयोग करने से पहले, खाने से पहले और खाना बनाने से पहले अपने हाथों को आप पूरी तरह से धोइए। ये भी ध्यान रखिए कि जिस टॉयलेट शीट के ऊपर आप बैठ रहे हैं क्या वो पूरी तरह से साफ़ है। आपने स्वच्छता का पूरा अच्छी तरह से ध्यान रखना है। इसके अतिरिक्त रेज़र, टूथब्रश और सुई जैसी ऐसी वस्तुओं से को आपने किसी से भी साझा नहीं करना है। जैसे कि आप अपना रेज़र यूज़ कर रहे हैं, ठीक है, उसको आपने किसी और को यूज़ करने नहीं देना है। इसके साथ ही आपने भी किसी का रेज़र यूज़ नहीं करना है। टूथब्रश भी किसी का यूज़ मत कीजिए। वैसे तो ये कोई भी नहीं करता है, लेकिन इस चीज़ में बहुत सावधानी बरतनी चाहिए। इसके साथ ही सुई जैसी एन ऐसी वस्तुओं को कभी भी साझा नहीं करना चाहिए। अपना टावल, ये सब चीज़ें आपकी अपनी पर्सनल होनी चाहिए जो कि आप किसी के साथ यूज़ नहीं कर रहे हैं, है ना। उम्मीद है आपको आज की दी गई जानकारी पसंद आ, आ रही होगी। यदि आप अपनी बॉडी में ये दिए गए लक्षण महसूस करते हैं तो तुरंत डॉक्टर को आप दिखाइए। यदि आपको पेट में दर्द है, इतना गंभीर है कि आप स्थिर नहीं रह सकते हैं, नहीं आपसे सीधा खड़ा रहा जा रहा है, ना ही लेटा जा रहा है, तो आप जल्दी से जल्दी, जितना जल्दी हो सके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइए। अपने ब्लड टेस्ट सारे करवाइए, फुल बॉडी चेकअप कराइए कि कहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है। इसी तरह के और भी आयुर्वेदिक नुस्खे पाने के लिए आप अभी के अभी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आयुर्वेदिक नुस्खे कौन से होते हैं? देखिए, आयुर्वेदिक नुस्खे से ही हमें अपनी बॉडी का इलाज करना चाहिए, क्योंकि पुराने समय में कोई दवाइयाँ नहीं होती थी। हमारे जितने भी दादा परदादा लोग थे, बुज़ुर्ग लोग थे, वो आयुर्वेदिक तरीके से ही इलाज करते थे। आयुर्वेदिक तरीके से इलाज करने के फ़ायदा ये है कि, कि आयुर्वेदिक कोई भी चीज़ आपकी बॉडी को कोई भी क्षति, कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाती है, बल्कि फ़ायदा ही देती है। यहाँ पर हम आपके साथ आयुर्वेदिक नुस्खे ही शेयर करते हैं। अगर आप चाहते हैं आगे भी आपको आयुर्वेदिक नुस्खे मिले या आपको भी किसी तरह से कोई दिक्कत है उसका आयुर्वेदिक नुस्खा आप चाहते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैं आपको उसका सोल्यूशन जल्द से जल्द दूंगी। Thank you so much, bye bye.